हेलो एवरीवन, एक बार फिर से मिशन ज्ञान के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं दिनेश चौधरी। अपन पढ़ रहे थे पोल्ट्री फार्मिंग। पोल्ट्री फार्मिंग में अपन ने पहली क्लास में उसके बारे में जनरल इंट्रोडक्शन, उसके आहार मैनेजमेंट और आवास मैनेजमेंट के बारे में पढ़ा, अंडे के बारे में जाना, अंडे कैसे सहे जाते हैं उसके बारे में अपन ने जान लिया था। उसके बाद अपन ने जो नेक्स्ट क्लास थी पोल्ट्री फार्मिंग की, उसके अंदर जितनी भी मुर्गी की नस्लें थी उनके बारे में अपन ने पढ़ लिया था। उसके बाद अब अपन बात करेंगे आज जो मुर्गियों में होने वाले रोग, पशुओं में होने वाले रोगों के बारे में अपन ने काफी पहले पढ़ चुके हैं। जीवाणु जनित जो रोग हो गए, वायरस जनित जो रोग हो गए, इसके अतिरिक्त उपापचय क्रियाओं द्वारा होने वाले जो रोग हो गए, उनके बारे में अपन ने काफी पहले पढ़ लिए हैं। ठीक है, आज जो अपन पढ़ेंगे जो मुर्गियों में होने वाले रोगों के बारे में पढ़ेंगे, पोल्ट्री की जो डिजीज है उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, देखो वैसे पोल्ट्री के अंदर बात करें तो सभी वो पक्षी आते हैं जिनको मांस और अंडा उत्पादन के लिए पाला जाता है, लेकिन यहाँ पे अपन मुख्य रूप से किसको पढ़ते हैं, केवल मुर्गी को ही पढ़ा जाता है। और पक्षियों का अध्ययन जिस विज्ञान में किया जाता है उसको ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। ये अपन ने पिछली क्लास में अच्छी तरीके से चर्चा कर ली थी, जो पोल्ट्री फार्मिंग की पहली क्लास थी उसमें अच्छी तरीके से अपन ने बता दिया था। चलो अब अपन आगे बात करते हैं कि भैया इसमें कौन कौन से रोग होते हैं। तो आप क्लास को शेयर जरूर कर दीजिएगा, जो भी साथी नहीं जुड़ रखे वो सारे साथी जुड़ सके। देखते हैं अपन आगे। चलो आज अपन बात करते हैं कुकुट रोग या पोल्ट्री डिजीज की बात कर लेते हैं। तो पोल्ट्री डिजीज में अपन बात करें तो मेनली इसमें जो रोग होने वाला है उस रोग की बात करें तो सबसे जो इंपॉर्टेंट रोग होता है वो इसका होता है रानीखेत डिजीज। कौन सा होता है? रानीखेत डिजीज सबसे इंपॉर्टेंट। आपको पूछ ले मुर्गियों में होने वाला प्रमुख रोग तो रानीखेत डिजीज, इसको न्यू कैसल के नाम से भी जाना जाता है। ज्यादातर इंपॉर्टेंट, वैसे हानिकारक है लेकिन एग्जाम की दृष्टि से सबसे इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, ये ध्यान रख लेना आप। चलो अपन बात कर लेते हैं पहला आगे इसमें चेचक। कोई बात नहीं, चेचक पढ़ लेंगे पहले। चेचक की बात करें तो इसको मुर्गी पॉक्स के नाम से भी या पाउल पॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। अब बात कर लेते हैं ऋतु। ठीक है, ये आमतौर पर गर्मियों के दौरान सभी उम्र के पक्षियों में होता है। जब गर्मियां होती है तो गर्मियों के समय जो चेचक रोग है वो लगभग सभी जो पक्षी होते हैं उनमें हो जाता है। इसको मुख्य रूप से माता भी कहा जाता है। ठीक है, दूसरी पर बात करें, ये 8 से 12 सप्ताह की आयु के पक्षियों में सबसे ज्यादा होता है। जब जो मुर्गी वगैरह है वो 8 से 12 सप्ताह की होती है उस समय इस रोग का प्रकोप सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। इसका रोग कारक किसके द्वारा फैलता है? वायरस के द्वारा। ये किसके द्वारा फैलता है भैया? वायरस के द्वारा फैलता है। और अगर बात कर ले कि मुर्गियों में कौन से वायरस के द्वारा फैलता है तो बोरेलियोटा एवियस नामक, बोरेलियोटा एवियम नामक वायरस के द्वारा ये मुर्गियों में फैलता है। मुख्य रूप से चेचक बीमारी का देखो, चेचक, चेचक वायरस द्वारा, वायरस का नाम यहां पे पूछ लिया जाता है तो बोरेलियोटा एवियम। कौन सा आ जाएगा? एवियम। मुख्य रूप से आपको जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पहला तो यहीं से पूछ लिया जाता है, कहां से होने वाला है, किसके द्वारा होता है, तो वायरस जनित रोग होता है। सबसे इंपॉर्टेंट तो यहां से देख लेना, चेचक रोग किसके द्वारा होता है, पाउल फॉक्स इसको बोला जाता है, मुर्गी फॉक्स इसको कहा जाता है, और किसके द्वारा फैलता है, वायरस के द्वारा। कौन से वायरस के द्वारा? बोरेलियोटा एवियम के द्वारा फैलता है। सबसे ज्यादा आठ से बारह सप्ताह के चूजों में फैलता है और ये गर्मियों में सबसे ज्यादा लगभग सभी पक्षियों में ये फैलता है। ओके, आगे अपन बात करते देखिएगा दूसरा टर्की। टर्की जो मुर्गी होती है, ठीक है, बड़ी, जिसको मुर्गी बड़ी मुर्गी कहा जाता है, अगर उसकी बात कर लेते तो उसमें बोरेलियोटा मेलग्रेडिस के द्वारा होता है। ठीक है, सामान्य जो मुर्गी होती है उसमें अपन ने बताया दिया था बोरेलियोटा एवियम के द्वारा होता है, और जो टर्की मुर्गी होती है उसमें बोरेलियोटा मेलग्रेडिस के द्वारा फैलता है। ये एक वायरस का नाम है, वायरस की प्रजाति। कबूतरों में ये बोरेलियोटा कोलम्बी द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? मतलब जो मेनली बोरेलियोटा स्पीसीज है वायरस की, उसके द्वारा ये रोग फैलता है। लक्षण की बात कर लेते हैं तो मुर्गी में चेचक तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? तीन प्रकार का। एक होता है ड्राई फॉक्स, त्वचीय चेचक हो जाता है, इसे क्यूटेनियस पॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। इसमें चेहरे, कंधे, गर्दन आदि पर सूखे दाने दिखाई देते हैं, छोटे छोटे स्पॉट स्पॉट हो जाते हैं भैया, ब्लैक दाने से यो लाल रंग के दाने हो जाते हैं ना, जिसको अपन कहते हैं ना माता निकलना, वो ये रोग होता है। ओके, दूसरा अपन बात करते हैं इसमें आर्द्र चेचक। ये डिप्थीरिया टाइप पॉक्स होता है। किस प्रकार का होता है? डिप्थीरिया टाइप पॉक्स होता है। ये मुंह और भोजन नली की श्लेष्मा झिल्ली, जिसको ल्यूकस कहा जाता है, को प्रभावित करता है। ओके, फिर तीसरा आ जाता है कोरिजा। इसमें नाक में इंफेक्शन हो जाता है। ठीक है, तीन प्रकार के चेचक के लक्षण इस प्रकार है। तीनों प्रकार के चेचक के लक्षण अपन ने बता दिए। पक्षी की कंघी, चोंच, पैर, पलकों और त्वचा पर छोटे छोटे बुलबुले बनते हैं। मैंने बताया था आपको छोटे छोटे दाने ऐसे दिखाई आपको देंगे, जो शुरुआत में हल्के भूरे रंग के होते हैं और फिर सूखने पर गहरे भूरे रंग के हो जाते हैं। तीन से चार सप्ताह बाद शुष्क त्वचा झड़ने लगती है, ठीक है, खार साक उतरने लग जाता है और पक्षियों में तेज बुखार हो जाता है। पक्षियों में क्या आ जाता है भैया? तेज बुखार आ जाता है इस रोग के कारण। चलो आगे अपन बात करते हैं, देखो वायु नली में सूजन आ जाती है, जो श्वास नली होती है उसमें सूजन आ जाती है और लार पदार्थ स्रावित होने लगता है। लार जैसा पदार्थ उससे क्या होने लग जाता है? स्रावित होने लग जाता है। सिर में सूजन, जिससे पक्षी मर जाते हैं। इस रोग में भैया सिर में भी सूजन आ जाती है और पक्षी राम नाम सत्य हो जाता है। आंखों, मुंह और गर्दन पर हल्के पीले रंग की पतली झिल्ली बनती है, जिसके नीचे छोटे छोटे दाने, लाल रंग के दाने दिखाई देते हैं। ये इसकी पहचान होती है। काफी ज्यादा लंबी इसकी पहचान है भैया। उपचार, चलो ये तो इसकी पहचान हो गई। अब इसके लिए अपन क्या कर सकते हैं कि ये रोग अगर हो गया तो इससे बचाने के लिए अपन क्या कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहला तो रोकथाम जरूरी है।
रोकथाम के लिए अपन क्या करते हैं कि भैया इसमें अपन टीके लगवाते हैं, ठीक है। टीके लगवाना बहुत ही जरूरी होता है। देखिएगा पिजन पॉक्स वैक्सीन एक माह से कम पक्षियों में, जब छोटा सा बच्चा होता है तो उसमें पिजन पॉक्स का टीका लगवा देना चाहिए और उसकी जो प्रतिरक्षा होती है वो तीन महीने तक काम करती है, ठीक है। उसकी जो एंटीबॉडी होती है वो तीन महीने तक उसमें काम करती है। पाउल पॉक्स वैक्सीन अड़सठ सप्ताह के पक्षियों में प्रयोग करनी चाहिए। जो पाउल पॉक्स वैक्सीन आती है वो अड़सठ सप्ताह के जब चूजे हो जाते हैं या मुर्गियां हो जाती है उनमें प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद उसमें जो प्रतिरक्षा होती है, एंटीबॉडी जो बनती है, वो जब तक लाइफ टाइम बन जाती है, जब तक मुर्गी जीती है तब तक उसमें ये एंटीबॉडी का निर्माण हो जाता है। चलो आगे अपन बात करते हैं। इस टीके में टीका देने से पहले ग्लिसरीन और नमक मिलाया जाता है। एक साथ रखी गई सभी मुर्गियों को एक ही समय में टीका लगाया जाता है, क्योंकि टीका लगाए हुए मुर्गे गैर टीकाकृत मुर्गियों को प्रभावित कर सकते हैं, इसलिए एक साथ इनमें क्या लगाए जाते हैं भैया, टीके लगाए जाते हैं। ओके, आगे सिल्वर नाइट्रेट और पिक्रिक एसिड के घोल का मिश्रण उनके प्रभावित हिस्से पर लगाया जाता है। जो अपन ने बताया था ना, छोटे छोटे स्पोर हो जाते हैं, उनके ऊपर क्या लगाया जाता है, सिल्वर नाइट्रेट और पिक्रिक एसिड के घोल का मिश्रण उनके ऊपर लगाया जाता है। दस प्रतिशत कार्बोलिटिक वैक्सीन शरीर पर लगाया जाता है, लेकिन अगर आंखों और मुंह पर लक्षण दिखाई दे तो ये उपरोक्त उपाय फायदेमंद नहीं है, क्योंकि अगर आंखों के पास जो काफी ज्यादा जो मुलायम त्वचा होती है, या अपन कह सकते हैं कि काफी ज्यादा जो अपना सॉफ्ट पार्ट होता है, वहां पे इसका प्रयोग अपन नहीं कर सकते, ठीक है। इसलिए हम ग्लिसरीन का इस्तेमाल करते हैं। इसका प्रयोग न करके वहां पे किसका प्रयोग किया जाता है, ग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है। जो रूखी त्वचा होती है वो सही हो जाती है, ठीक है, क्योंकि ये जो आंखों के पास वाला, जो मुंह के पास वाला एरिया होता है वो काफी ज्यादा सेंसिटिव होता है। ओके, इसके बाद दूसरा आ जाता है खूनी पेचिस। इसको दूसरा नाम क्या बोला जाता है, कॉक्सीडियोसिस। क्या बोलते हैं भैया, कॉक्सीडियोसिस बोलते हैं। ओके, पहली चीज खूनी पेचिस। खूनी पेचिस की मैं बात कर लेता हूं तो भैया खूनी पेचिस बात करें तो किसके द्वारा होता है, प्रोटोजोआ द्वारा। यह आपको याद होना चाहिए, प्रोटोजोआ द्वारा। अभी जो चेचक अपन ने पढ़ा वो किसके कारण हो रहा था, वायरस के द्वारा हो रहा था। बेरियोलोडी जो वायरस की है ना वो प्रजाति थी उसके द्वारा ये फैल रहा था। इसकी बात कर लेते हैं तो ये खूनी पेचिस है वो प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। उम्र छोटी उम्र के चूजों में, यानी बारह तीन से बारह महीने के पक्षियों में ये रोग हो जाता है। ओके, उसके बाद रोग कारक, ये एकल कोशिका वाले प्रोटोजोआ के माध्यम से फैलता है। किसके द्वारा फैलता है भैया, एकल कोशिका वाले जो प्रोटोजोआ है उनके द्वारा ये रोग सबसे पहले फैलता है, बताया जा सकता है। आगे देखते हैं अपन बात करते हैं इसकी जो प्रजातियां हैं, प्रोटोजोआ की प्रजातियां मेरिया टेनिला, मेरिया कॉट्रिकस और इमेरिया एस बुलिना, कौन सी है? एस बुर्लिना, ठीक है। इनके द्वारा ये रोग मुख्य रूप से फैलता है। आगे अपन बात करें तो भैया जो कॉक्सीडियोसिस होता है, खूनी पेचिस होता है, खूनी पेचिस की बात करें तो खूनी पेचिस के जो लक्षण है वो आपको क्या क्या दिखते हैं देखिएगा। खूनी पेचिस में चूजों में नाम से पता चल रहा है क्या हो जाते हैं भैया, खूनी दस्त हो जाते हैं, और कभी-कभी गुदा से भूरा पीला रंग का पदार्थ भी निकलता है। किस रंग का? भूरा पीला रंग का पदार्थ भी निकलता है। पक्षी खाना पीना बंद कर देते हैं, वो तो सभी रोगों में कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। खून की कमी से शरीर और पैर पीले पड़ जाते हैं। जब उसमें खून की कमी हो जाएगी तो उसका जो बॉडी है और जो पैर है वो पीले पड़ने लग जाते हैं। ओके, पक्षी नीचे की ओर गिरते हैं या फिसलते हैं। पक्षी है वो चलते चलते, क्योंकि वीकनेस तो आई जाती है, चलते चलते गिर जाते हैं या फिर फिसल कर पड़ जाते हैं। ओके, आगे अपन बात करें पल्स, जो पक्षी है खूनी पेचिस में या कॉक्सीडियोसिस रोग में है, बिल्कुल आलसी हो जाते हैं, उन्हें चक्कर आने लगते हैं, उनकी पलकें बंद हो जाती है और पक्षी मरने लगते हैं। वीकनेस इतनी ज्यादा हो जाती है, बॉडी में ब्लड की कमी हो जाती है, तो चक्कर आएंगे, चक्कर आएंगे, पलकें बंद होगी और वो बछेड़ खा के गिरेंगे, बछेड़ खा के गिरेंगे तो वो मर जाएंगे। क्लियर, ये चीज अपन बता सकते हैं। और उसके बाद बड़ी आंत का जो ऊपरी भाग होता है वो आकार बढ़ जाता है। बड़ी आंत का जो ऊपरी भाग होता है उसका आकार इसमें क्या हो जाता है, इस रोग में काफी ज्यादा चौड़ा हो जाता है। ठीक है, उसमें पीले भूरे रंग का पदार्थ रक्त भर जाता है। जो पीले भूरे रंग का पदार्थ था या उसमें क्या भर जाएगा, रक्त भर जाएगा। इन पदार्थों के जमा होने से आंत की कोशिकाएं फट जाती हैं, काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। अब उसकी जो लिमिट थी, लिमिट से ओवर हो गया तो वो क्या हो जाएगी, आंत की जो कोशिकाएं होती है वो फट जाती है और फटते ही क्या हो जाएगा, जो चूजा था वो मर जाएगा। ओके, बताया जा सकता है। आगे देखते हैं अपन, देखो उपचार, इसके उपचार में अपन क्या क्या यूज कर सकते हैं। तो इसके उपचार में आप 0.05% और 0.1% की मात्रा में सल्फामेजिथिन और सल्फाकुनॉक्सिलिन पीने के पानी के साथ दिया जाता है। क्या काम में ले सकते हैं भैया, खूनी पेचिस अगर रोग हो गया तो उसमें सल्फामेजिथिन ले लो या सल्फाकुनॉक्सिलिन ले लो और उसको पानी में मिलाओ और पानी में मिलाकर उनको दे दो, उससे आपके खूनी दस्त क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, मतलब मुर्गियों के खूनी दस्त बंद हो जाएंगे, आपके थोड़ी हो रहे हैं। ठीक है, तो 0.05% से 0.1% की मात्रा में सल्फामेजिथिन, सॉरी बात करें तो 0.05% मात्रा तो किसके लिए जाएगी, सल्फामेजिथिन के लिए जाएगी, और 0.1% जो मात्रा है वो सल्फा कुनोक्सिलिन की ली जाएगी और दोनों को पानी में मिलाकर दे दिया जाएगा। इस रोग में चूजों को कॉर्ड्रिनल विफ्रॉन, कॉड्रिनल और विफ्रॉन की बात करें, डायोडीन की बात करें, सल्फेट की बात करें, एम्बेजिन की बात करें, एस्प्रोल की बात करें, ये सारे कई कॉक्सीडियोस्टेट्स औषधि के रूप में उचित मात्रा में दिए जाते हैं। ये सारी औषधियां हैं जो खूनी पेचिस में काम में ली जाती है, सारी औषधियां अपन दे सकते हैं। इस रोग में चूजों को कॉड्रिनल, बिफ्रॉन, डायोडीन, सल्फेट, एम्बेजिन, एस्प्रोल आदि कई कॉक्सीडियोस्टेट औषधियां दी जाती है। ओके, ये सारी औषधियां इसमें जो खूनी पेचिस रोग है इसके अंदर प्रयोग में ली जा सकती है। आगे देखते हैं अपन बात करते हैं, हाँ भैया, तीसरा जो इसका मेन डिजीज आ जाता है रानीखेत, सबसे मुख्य रोग। ये भैया इसका सबसे मुख्य रोग होता है, महत्वपूर्ण रोग कौन सा होता है? रानीखेत होता है। इसका दूसरा नाम इसको किससे जाना जाता है? न्यू कैसल के नाम से जाना जाता है। वायरस कौन सा, इसके जो मुख्य रानीखेत की मैं बात करूं तो ये किसके द्वारा फैलता है? वायरस जनित रोग है। किसके द्वारा? वायरस के द्वारा फैलता है। और कौन से वायरस के द्वारा फैलता है? ये पैरामिक्सो वायरस के द्वारा फैलता है। किसके द्वारा भैया? पैरामिक्सो वायरस के द्वारा फैलता है। पैरामिक्सो वायरस के द्वारा ये रोग फैलता है, सबसे ज्यादा पैरामिक्सो वायरस के द्वारा ये रोग फैलता है। ओके, बता सकते हैं आराम से अपन। दूसरा रोग कारक की बात कर लेते हैं, वायरस टार्टस फ्यूरोरियस या इसको पैरामिक्सो वायरस टाइप फर्स्ट के नाम से भी जाना जाता है। इसके द्वारा ये रोग सबसे ज्यादा फैलता है। प्रभावित अंग की बात करें तो इसमें श्वसन नली पर, जो श्वसन प्रणाली होती है, तंत्रिका तंत्र होता है, ये प्रभावित हो जाते हैं। ये पोल्ट्री का एक तीव्र अत्यधिक संक्रामक रोग है, वायरल रोग है, सबसे ज्यादा फैलने वाला और सबसे भयंकर बीमारी कौन सी है भैया? अपने रानीखेत है, ठीक है, न्यू कैसल डिजीज है। आगे देखते हैं, ये रोग पक्षियों के सभी आयु समूहों में प्रभावित करता है, मतलब चाहे छोटा हो, चाहे बड़ा हो, चाहे बूढ़ा हो, ठीक है, ये सभी उम्र के चूजों में अच्छी तरीके से फैल जाता है। ये कुक्कुट उद्योग को उच्च रुग्णता 100% और मृत्यु दर 50 से 90% और अंडा उत्पादन में गिरावट के कारण भारी आर्थिक नुकसान पहुंचाता है। कहने का मतलब अगर ये रोग मुर्गियों में आ गया तो डेफिनेटली है कि भैया आपको वहां पे मृत्यु दर काफी ज्यादा देखने को मिलेगी, अंडा उत्पादन में काफी ज्यादा भारी गिरावट आ सकती है, ठीक है। तो कहने का मतलब सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाला जो मुर्गियों में रोग है वो कौन सा है? रानीखेत, और एक संक्रामक रोग है जो एक दूसरे पक्षी से फटाफट दूसरे पक्षियों में फैल जाता है। ओके, आगे अपन बात करते हैं न्यूकैसल रोग का पहला मामला भारत में अल्मोड़ा, और अल्मोड़ा कहाँ है भैया अपना? यूपी में। कहां पे है? यूपी के पास रानीखेत में 1928 में दर्ज किया गया था, इसलिए इस नाम का नाम, इस रोग का नाम क्या पड़ा? रानीखेत नाम पड़ा था भैया। कहां पे दर्ज किया गया था? न्यूकैसल रोग का पहला मामला भारत के अल्मोड़ा, और अल्मोड़ा कहां पे? अपने यूपी में है, के पास रानीखेत कोई जगह है, वहां पे 1928 में ये जो रोग था उसको दर्ज किया गया था, इसलिए इस रोग का नाम क्या पड़ गया? रानीखेत नाम पड़ गया। ये रोग संक्रमित चारा खाने से या उनका जो आहार है, पानी या हवा से फैल जाता है।
संक्रामक रोग है, चारा पानी किसी के द्वारा भी फैलाया जा सकता है। ओके, बता सकते हैं आराम से। लक्षण देखो, इसके लक्षण क्या क्या होते हैं, इसके कारण कैसे फैलता है। रानीखेत रोग का मुख्य लक्षण सांस लेने में समस्या होती है। रानीखेत डिजीज में क्या आ जाता है, सांस लेने में काफी ज्यादा तकलीफ आती है तथा सीटी की आवाज निकलती है। जो कुकर नहीं होता, अपने कुकर की सीटी की आवाज आती है ना, उस प्रकार रानीखेत डिजीज रोग में मुर्गियों की श्वास जो छिद्र होते हैं वहां से सीटी के समान आवाज निकलती है, जैसे अपने कुकर से निकलती है। मुर्गियों मुंह से सांस लेती है और पैरों और पंखों में लकवा मार जाता है। मतलब मुर्गियों के जो पैर होते हैं, पंख होते हैं, उनमें लकवा मार जाता है और मुर्गियां मुंह से सांस लेना प्रारंभ कर देती है इस रोग में। हाँफना, सांस लेने में कठिनाई होगी तो हाँफेगी, छींकेगी, खांसेगी और नाक से हल्का द्रवित स्राव भी होने लग जाता है। देखिएगा इस रोग में मुर्गियां हाँफने लग जाती है क्योंकि सांस लेने में तकलीफ होती है, छींकने लग जाती है, उनको खांसी हो जाती है और नाक से द्रवित स्राव भी शुरू हो जाता है। ये इस रोग की मुख्य विशेषताएं होती हैं। आगे अपन बात करते हैं, देखो हरा पानी जैसा दस्त हो जाता है, जो ग्रीन वाटर हो ना उसके समान क्या हो जाते हैं भैया, इसमें दस्त शुरू हो जाते हैं, पशुओं को दस्त, सॉरी मुर्गियों को दस्त हो जाते हैं। गर्दन उलटकर पीठ पर रखना तथा कोने में छिपकर बैठ जाना इस रोग के मुख्य लक्षण है। इस रोग का मुख्य लक्षण क्या है कि भैया अपनी गर्दन को है वो पीछे पीठ पर रख लेंगे और जो दड़बा है जहां पे ब्रूडर हाउस है जहां पे मुर्गियों को रखा जाता है तो जाकर एक कोने में एकत्रित हो जाएंगे। जिन्हें पक्षियों में ये रोग होता है रानीखेत, वो एक दड़बे में एक कॉर्नर में जाकर एकत्रित हो जाते हैं। लेयर में अंडे के उत्पादन में गिरावट आ जाती है और अंत में उन पक्षियों की मृत्यु हो जाती है। ओके, ये इसके मुख्य लक्षण होते हैं। इसकी रोकथाम, इसकी रोकथाम कैसे की जा सकती है, तो भैया इसकी रोकथाम के लिए देखो F one strain vaccine, LaSota vaccine, एक दिन के चूजों में प्रतिरक्षा तीन माह तक उत्पन्न होती है। तो ये जो एफ वन स्ट्रेन वैक्सीन है, ये जैसे ही चूजा अंडे से बाहर निकलता है उसको ये वैक्सीन लगा देनी चाहिए, क्योंकि सबसे खतरनाक बीमारी है तो उसका बचाव सबसे पहले जरूरी है। तो एक दिन के चूजों में अगर ये वैक्सीन लगा देते हैं तो तीन माह तक उसकी बॉडी में एंटीबॉडी बनी रहती है। आरबी वैक्सीन, आर और बी वैक्सीन आठ सप्ताह की मुर्गियों में इसके टीके लगा देना चाहिए और अगर इसके टीके आठ सप्ताह की आयु की मुर्गियों में लगा दिए जाते हैं तो इसकी जो अपन बात कर लेते हैं कि जो इम्यूनिटी, जो एंटीबॉडी होती है वो लगातार बनी रहती है। क्लियर? तो बताया जा सकता है कि भैया इस रोग में कौन कौन से होते हैं। देखो सबसे इंपॉर्टेंट पहला अपन ने रोग कौन सा पढ़ा, आपको पहली चीज तो ऐसे ही पता होना चाहिए, चेचक किसके द्वारा होता है भैया, वायरस द्वारा। पूछा कहां से जाता है, देखो पहला क्वेश्चन यहीं से। दूसरा अपन ने पढ़ा खूनी पेचिस, कौन सा पढ़ा, खूनी पेचिस।
आपको बताना है कि भैया प्रोटोजोआ द्वारा होता है। जनरली आपको क्वेश्चन यहीं से पूछ लिया जाता है, आगे आपको जाने की जरूरत नहीं पड़ती। तीसरा मैं बात करूं तो आपको तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ लिया जाएगा भैया, अपना कौन सा है, उसकी नाम भूल गई, इस रोग को क्या बोलेंगे अपन, रानीखेत। रानीखेत की बात करें तो रानीखेत, रानीखेत भी किसके द्वारा होता है? वायरस द्वारा। मुर्गियों का मुख्य रोग, मुर्गियों का मुख्य रोग। चार क्वेश्चन तो यही बनते हैं। चेचक किसके द्वारा होता है? वायरस के द्वारा होता है। खूनी पेचिस प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। रानीखेत किसके द्वारा होता है? वायरस के द्वारा होता है। और मुर्गियों का मुख्य रोग कौन सा होता है? रानीखेत होता है। पहला क्वेश्चन तो आपको यहीं से पूछा जाता है। जनरली अगर नॉर्मली क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ये क्वेश्चन आपको डेफिनेटली पूछा जाएगा। आगे अपन बात करते हैं मोरेक्स रोग। मोरेक्स की बात करें तो इसका जो रोग कारक होता है वो हर्पीज वायरस के कारण होता है। मोरेक्स किसके कारण होता है? हर्पीज वायरस के कारण होता है। मेरेक्स की बीमारी एक अत्यधिक संक्रामक वायरल बीमारी है। मुख्य रूप से ये तीन से पांच महीने की उम्र के युवा मुर्गों में होती है। तीन से पांच माह का जो युवा मुर्गियां होती हैं उनमें इस रोग के काफी ज्यादा लक्षण देखने को मिलते हैं। संक्रमण पर्यावरण से या संक्रमण संक्रामक सामग्री को अंदर लेने से फैलता है। ज्यादातर वायरल डिजीज है, वायरल डिजीज है तो भैया पर्यावरण में खुले में फैल सकता है, या फिर कोई भी ऐसी सामग्री उसके द्वारा यूज की जाए जो संक्रमित होती हो उसके द्वारा भी ये रोग फैल सकता है। ओके, ये भी कौन सा है? हर्पीज वायरस के कारण होने वाला रोग होता है। ओके, इसके लक्षण, एक या दोनों पैर, गर्दन और पंखों का पक्षाघात हो जाता है। पंखों का गिरना या लटकना इसके मुख्य लक्षण होते हैं। एक पैर आगे बढ़ाया जाता है और दूसरा पीछे की ओर, इसमें एक पैर आगे रखता है, दूसरा पैर पीछे की ओर, नहीं तो यूं फुदक फुदक करते हुए ये चलते हैं। ठीक है, तो इस बीमारी के मुख्य लक्षण है। एक या दोनों आंखों में अंधापन आ जाता है, नेत्र रोग। ठीक है, इस रोग में क्या हो जाता है भैया, आंखें बंद हो जाती है परमानेंटली। ओके, बात करते हैं त्वचा पर सफेद गांठें। त्वचा पे क्या हो जाती है? सफेद गांठें हो जाती है। तीव्र रूप में अचानक से पशु की उनकी जो सॉरी पक्षी है उनकी क्या हो जाती है भैया, मृत्यु हो जाती है। ओके, तो ये भी संक्रामक रोग है। एक अपना आपको ध्यान रखना है कौन सा था, खूनी पेचिस था जो प्रोटोजोआ के द्वारा हो रहा था, जबकि और बाकी के अपन ने अभी भी रोग पड़े वो सारे के सारे किसके द्वारा हो रहे थे, मेरेक्स हो गया, मेरेक्स भी वायरस के द्वारा हो रहा था, और अपना रानीखेत भी वायरस के द्वारा हो रहा था, और अपना चेचक भी वायरस के द्वारा हो रहा था। ये अपन बता सकते हैं। आगे अपन बात करते हैं, देखिएगा, हाँ टीकाकरण। देखो इसमें मेरेक्स रोग की बात करें तो टर्की के हर्पीज वायरस एचवीटी वैक्सीन दिन के एक दिन के चूजों में लगानी चाहिए, लगा देनी चाहिए। हर्पीज वायरस का अपन बात करें तो वैक्सीन कब लगा देनी, एचवीटी वैक्सीन कब लगा देनी चाहिए, जब चूजा एक दिन का हो उस समय ये लगा देनी चाहिए। ओके, बताया जा सकता है।
कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मुख्य रूप से मुर्गियों में होने वाले रोग होते हैं। तो इसके अपन अच्छे तरीके से पहचान कर सकते हैं, अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि भैया मुर्गियों में होने वाले रोग कौन कौन से हैं। मेरेक्स रोग हो गया, चलो इसके अतिरिक्त अपने चौथा और लिख देते हैं यहीं पे कौन सा रोग था, मेरेक्स। मेरेक्स भी किसके द्वारा होता है, वायरस के द्वारा होता है। तो आपको इन रोगों का अच्छे तरीके से पता होना चाहिए, ये रोग सबसे ज्यादा आपको पूछे जाते हैं। तो मुर्गियों में होने वाले प्रमुख रोग अपन ने बता दिए। इससे पहले जो अपनी क्लास हो गई थी उस क्लास में अपन ने भैया जितने भी अपने पशुओं में होने वाले रोग थे उनके बारे में बता दिया था। पहली चीज आपको रोग कारक का सबसे इंपॉर्टेंट पता होना चाहिए, उसके लक्षण क्या है और इनमें मुख्य बीमारी कौन सी है उसका आपको पता होना चाहिए, और इनमें जो टीके लगाए कब जाते हैं उनका भी आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। तो अच्छी तरीके से आप क्लास को देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। आशा करूंगा आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। कल एक नए टॉपिक के साथ अपन फिर मिलेंगे। आज के लिए इतने काफी है। इसी जोश और जुनून के साथ कल फिर मिलेंगे। आप लगातार मिशन ज्ञान के साथ बने रहिएगा और अपनी क्लास को शेयर करते रहिएगा। आज अपना जो था पोल्ट्री का कंप्लीट टॉपिक हो चुका है। सबसे पहले अपन ने पोल्ट्री के बारे में उनका आवास मैनेजमेंट पढ़ा, आहार मैनेजमेंट पढ़ा, मुर्गी के नाम के बारे में पढ़ा, गैलस डोमेस्टिकस होता है, उसके कुल के बारे में पढ़ा, फेसियोलिडी गेलचिडी उसका कुल होता है, उसमें क्रोमोसोम नंबर अठहत्तर होते हैं। ये सारी चीजें अपन ने पहले डिस्कशन कर ली थी अच्छी तरीके से। डिस्कशन करने के पश्चात आधी चीजें बच गई थी, वो चीजें अपन ने अब पढ़ लिए कि अपन ने उसके बाद मैनेजमेंट के बाद उनकी नस्लों के बारे में पढ़ा। नस्लें देसी नस्लें थी, है ना, देसी नस्लों में अपन ने घाघस पढ़ी, असील पढ़ी, चटगांव पढ़ी, ठीक है ना, ये कड़कनाथ पढ़ी, इन मुर्गियों के बारे में पढ़ा। इसके बाद जो विदेशी थी, एशिया वर्ग, एशियाटिक वर्ग वाली हो गई, अमेरिकन वर्ग वाली हो गई, इंग्लिश वर्ग वाली हो गई, भूमध्य सागरीय क्षेत्र वाली हो गई और पोलिश वर्ग वाली हो गई, उनके बारे में अपन ने पढ़ा। उसके बाद अभी अपन ने चार रोगों के बारे में पढ़ा जो मुर्गियों में प्रमुख होते हैं। मुर्गियों में सबसे इंपॉर्टेंट जो रोग होता है वो कौन सा होता है भैया, रानीखेत होता है। मुर्गियों का सबसे मुख्य जो रोग होता है वो रानीखेत होता है। इसकी पहचान भी अलग होती है कि भैया मुर्गियां क्या होती है, एक कॉर्नर में जाके इकट्ठी हो जाती है, गर्दन को पीछे कर लेती है, ये इसकी मुख्य विशेषता होती है। ये भी वायरस के द्वारा होता है। इसके अलावा चेचक पड़ा जिसमें छोटे छोटे स्पोर हो जाते हैं, ठीक है, उस रोग में भी क्या होता है भैया, मुर्गियां काफी ज्यादा वायरस के द्वारा होने वाला वो रोग होता है। उसके अलावा अपन ने अभी मेरेक्स पढ़ा, मेरेक्स भी एक वायरस जनित रोग होता है। इसके अलावा अपन ने पढ़ा था इसमें अंधापन हो जाता है, त्वचा खराब हो जाती है मेरेक्स में। इसके अलावा अपन ने एक पढ़ा खूनी पेचिस, खूनी पेचिस अपन ने बताया कि आंतरिक प्रोटोजोआ के द्वारा ये होने वाला रोग होता है। क्लियर। तो ये चार रोग अपन ने मुर्गियों में अच्छे तरीके से पढ़ लिए थे, तो इनको आपको अच्छी तरीके से पढ़ना है और क्लास को सभी साथियों को शेयर करना है। इसी जोश और जुनून के साथ कल फिर मिलेंगे। आज के लिए धन्यवाद।